देख विनाब्रिक दव्लोड दाक एप के बाहर डटे हुए हैं और 2400 घंटे इनका भजन के इरतन जारी है दरसल यह इनके विरोध का तरीका है यह इस बात का विरोध कर रहे हैं कि बी एच यू के संस्कृत विभाग में मुस्लिम प्रोफेसर फिरोज खान के नियुक्ति क्यों हुई कासी हिंदू विष्विद्याले अधिनियमों में इस परस्ट तोर पर उलिखित है कि बैदिक विज्ञान बैदिक कालेज अर्था संस्कृत विद्या धर्म विज्ञान संकाय में सनातन धर्मों वलंबियों के विरुद्ध जो भी धर्म है उनका प्रवेश वर्जित है तो जो यहां की नियुक्ति प्रकिरिया नियुक्ता है उन्होंने इस नियमों को ताक पर रखे दर्किनार करते हुए कासी हिंदू विष्विद्याले में एक गैर हिंदू प्रोफेसर की नियुक्ति कर दी तो हमारा विरोध संस्कृत भाषा को पढ़ाने को ले करके नहीं है संस्कृत भाषा पर सबों का अधिकार होता है लेकिन संस्कृतिक धर्म पर सबका अधिकार नहीं हो सकता ठिक उसी प्रकार जैसे कि मैं कुरान पढ़नू पर मैं मौल भी नहीं हो सकता दरसल बियची में संस्कृत विभाग दो हिस्सों में बढ़ा है एक हिस्सा संस्कृत संकाय का है दूसरा संस्कृत विद्याधर्म संकाय का है विरोध कर रही छात्र कह रहे हैं कि उन्हें इस बात से परिशानी नहीं है कि फिरोज खान संस्क्रित पढ़ाने क्यों आए हैं बलके उनका विरोध इसलिए है कि फिरोज को संस्क्रित विद्या धर्म संकाई में नियुक्त किया गया मुसल्मान प्रोफेसरल चे कोई दिक्कत नहीं है देखिए इतने बड़ा अगर इतने एकर में जो बना है विस्सविद्याले मदन मोहल मालविय जी ने जो इसको बनाया है तो इतने जब फटेल्टी और 16 फटेल्टी यह हैं इसमें संस्क्रिट डिपार्ट्मेंट दो क्यों बनाया है इसमें किसी ने गौर नहीं किया, ठीक, एक संस्कित फेकल्टी जो है आर्ट फेकल्टी में है, उसमें सभी वर्गों के सभी धर्मों के लोगों के पढ़ने के लिए अनिवार है, कोई भी आके पढ़ सकता है, जान सकता है, पढ़ा सकता है, समझ सकता है, लेकिन संस्कित अमद मयूख मुस्लिम थे मगर उन्होंने वेदों का फार्सी में अनुवाद किया था गीता का उर्डू अनुवाद अनुवर जलाल पूरी ने किया था ऐसे में संस्कृत के सेवक का धर्म के आधार पर विरोद किसी के गले नहीं उतर रहा